हे गाइस मेरा नाम है अपूर्बा और आप देख रहे हैं स्मैक टेक की यूट्यूब चैनल तो अगर आप अपने मी एवन में सिंगल बटन स्क्रीन सॉट लेना चाते हैं तो इस वीडियो को अंतक देखते रहे हैं और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस तरह से सब्सक्राइब कर सकते हैं और बिल आइकन को दबाना ना भूले ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो मैं यहाँ पर home button को long press करके आसानी से screenshot ले पा रहा हूँ और यहाँ पर मैं crop को adjust करके आसानी से इसको download करके gallery में save कर सकता हूँ तो ऐसा करना possible है एक app की मदद से जिसका नाम है screenshot assist जो कि आपको play store में आसानी से मिल जाएगा और अगर नहीं मिलता है आप मेरे description में जाके check कर सकते हो आपको वहाँ पर link मिल जाएगा इस app को install करने के बाद आपको सिधे settings में जाना है अप के settings में नहीं अलग से आपका जो phone का settings है वहाँ पर जाना है क्यूंकि अगर आप direct app के settings में जाओगे तो यहाँ पर जो changes वगरा है आप नहीं कर पाओगे और finally जो है आप single button home button को press करके screenshot नहीं ले पाओगे तो आपको पहले अपने device के settings में जाना है उसके बाद आपको यहाँ पर Google के settings में जाना है Google के settings में आपको यहाँ पर एक search का tab मिल जाएगा उस search के tab को आपको यहाँ पर क्लिक करना है उसके बाद आपको यहाँ पर voice का option मिलता है आपको सीदे voice के option में जाना है और ok google detection जो है यहाँ पर आपको say ok google anytime यह आपको setup करना है जैसा कि मैंने यहाँ पर setup already करके रखा है अगर आपने नहीं किया होगा तो इस tab को क्लिक करने के बाद आपको ok google बोलना पड़ेगा तीन बार पहले भी आपने ऐसा किया होगा अगर करके आप रखे हैं तो आपको यह settings अलग से करने की जरूरत नहीं है तो इसको आपको screenshot assist जो app आपने डाउनलोड किया है उसके settings में जाना है उसके बाद assist app में आपको जाना है और बाकी सारे जो permission है आपको on करने है उसके बाद यहाँ पर screenshot assist को आपको select करना है क्योंकि यहाँ पर enhanced google service का already selected उसे change करके आपको screenshot assist को permission देना है पहले settings करने का यहीं मतलब था कि enhance google service को आपको option को यहाँ पर लेके आना है जैसे आप back करते हो यहाँ पर आपको दिखेगा कि everything is set up और अब आप जो है आसानी से screenshot ले सकते हो home button को प्रेस करते हुए यहाँ पर आप देखिए home button को खाली आपको long प्रेस करना है और यहाँ पर खाली उस page पे आपको home screen को long प्रेस करना है उसके बाद जो download button है उस पे आपको click करना है और जैसे आप allow कर दोगे यह आपके gallery में जाके save हो जाएगा तो वीडियो को देखने के बाद आपको volume down button और power button को long प्रेस करके screenshot लेने की ज़रूद नहीं है क्योंकि बड़ी है असानी कर दो कर दो झाल